जी नमस्कार मित्रों, तो Economy के एक और वीडियो में आपका स्वागत। इस बार हम देखेंगे कि ये Share Market में Beta Value और Alpha Value का क्या मतलब है, क्योंकि UPSC को आजकल ऐसा सब Share Market का थोड़ा एडवांस लेवल का पूछने की खुजली मची है, चाहे वो 2023 हो, 22 हो या 21 हो। तो ठीक है, इसको हम पढ़ते हैं, लेकिन इससे पहले शर्त है कि जो मैंने पिछला वीडियो बनाया था उसको आप देख के आओ, जहाँ पर मैंने बात करी थी प्राइमरी और सेकेंडरी मार्केट क्या होता है, sensex की कैलकुलेशन कैसे होती है, एक्टिव और passive funds में क्या डिफरेंस है, वो आप देख के आओ, then it will make sense to you जो मैं अभी बात करने वाला हूँ कि अल्फा और Beta Value क्या है। ओके, और अगर चाहिए तो इधर मैंने वो क्यू कार्ड या वीडियो कार्ड में डाला होगा लिंक, वो आप देख लेना। जल्दी से फिर भी रिकैप कर लेते हैं। sensex से हमें क्या पता चलता है कि Share Market क्या चल रहा है, ऊपर जा रहा है, नीचे जा रहा है। अब sensex का मतलब होता है कि उसमें करीब 30 कंपनियों के शेयर प्राइस को वो मॉनिटर करके कुछ एवरेज निकालते हैं कि suppose Asian Paint 1 times, Bharat Petroleum 2 times, Coal India 3 times, divide by 6, ऐसा कुछ वेट एवरेज आप निकालो और उस हिसाब से क्या नंबर चल रहा है ऊपर नीचे, ये बात होगी। सो बॉम्बे stock exchange का ऐसा ट्रेंड हमें समझ में आता है by observing the Sensex. National stock exchange nse का ट्रेंड हमें समझ में आता है बाय ऑब्जर्विंग अनदर इंडिकेटर जिसका नाम है निफ्टी, जिसमें 50 कंपनियों को मॉनिटर करते हैं। ऑफकोर्स रियल फार्मूला इससे जटिल है, पर उसमें हम जा नहीं रहे। अभी हम बात करते हैं कि ये Alpha Value क्या है। मान लीजिए एक इन्वेस्टर किसी investment फंड को पैसा देता है और वो passive fund है। passive fund का काम ये होता है, वो दिमाग नहीं लगाते, वो सीधा ये देखते हैं कि अच्छा sensex में किसी कंपनी को उसकी sensex की फॉर्मूला में कितना वेट असाइन है। सपोज एशियन पेंट को 1 टाइम्स, भारत पेट्रोलियम को 2 टाइम्स और कोल इंडिया को 3 टाइम्स वेट है। तो अगर मैंने मतलब इन्वेस्टर ने 6 रुपये इनको दिए हैं तो ये लोग इन तीनों कंपनियों में passive fund वाले इसी रेशियो में 1 टाइम्स, 2 टाइम्स, 3 टाइम्स के रेशियो में पैसा डाल देंगे। अब इसका आप इम्प्लीकेशन समझो। इसका मतलब ये हुआ कि जैसे sensex मूव करेगा उसी हिसाब से मैंने जो पैसा इन्वेस्ट किया है वो भी ऊपर चढ़ेगा। अगर sensex गिरेगा तो इसी गति से ये भी गिरेगा। तो जो passive fund है उसमें सीन क्या बनेगा कि सपोज sensex पहले 55,000 पॉइंट पे था और बढ़ के हो जाए 60,000 पॉइंट्स, यानी कि यहाँ से यहाँ ये करीब 9% Share Market ऊपर चढ़ गया। तो मैंने भी पैसा उसी प्रपोर्शन में अलग अलग कंपनियों में डाला था, तो अगर उस passive fund में मैंने मान लीजिए 550 रुपी डाले हों तो वो भी बढ़ के कितने हो जाएंगे, 600 रुपी। तो मेरा भी प्रॉफिट आप गिनो कितना हुआ, 9%। अब यहाँ पर आप डिफरेंस देखो कि sensex में कितना बढ़ोतरी हुई 9% और passive fund में कितनी बढ़ोतरी हुई 9%। तो डिफरेंस कितना है, 0, मतलब सेम टू सेम गति से ये लोग जा रहे हैं। तो मैं कहूँगा कि ये जो भी passive fund था उसका अल्फा कितना है, 0, मतलब जितना Share Market चढ़ा उतना ही सेम टू सेम उसने रिटर्न दिया है, उससे ज़्यादा रिटर्न उसने नहीं दिया है। So that is alpha.
तो हमने देखा अल्फा, अभी इससे हमें क्या पता चलता है? क्या किसी केस में ये तो इसमें तो जवाब 0 आ गया, किसी केस में 0 से ज़्यादा आ सकता है। हाँ, सपोज मैं पैसा इन्वेस्ट करूँ कोई active funds में, मतलब वो इन्वेस्टर का पैसा लेके अपना दिमाग लगाता है और उस हिसाब से पैसा इन्वेस्ट करता है कि सपोज मैं उसको 6 रुपये दूँ और वो सोचे अभी दिवाली सीजन है तो एशियन पेंट में अच्छा प्रॉफिट होगा, तो एशियन पेंट में 4 रुपये लगाएगा, भारत पेट्रोलियम में 1 और कोल इंडिया में 1, ऐसा वो इन्वेस्ट करे। और फिर अगर देखे अच्छा समर आ रहा है तो गर्मियों में इलेक्ट्रिसिटी की डिमांड बढ़ जाएगी एसी चलाने के लिए, फ्रिज चलाने के लिए, तो उस वक्त वो सोचे कोल इंडिया क्योंकि कोयले से बिजली बनती है उसमें 5 रुपये लगाऊं, भारत पेट्रोलियम में 1 लगाऊं और एशियन पेंट उस वक्त कोई खरीदेगा नहीं, 0 रुपया लगाऊं। तो अगर वो ऐसा अपना दिमाग लगाएगा तो आप समझो कि Share Market जो गति से जा रहा है उससे वो थोड़ा ज़्यादा अच्छा आपको प्रॉफिट बना के दे सकता है। तो इस केस में ऐसा बने कि जनवरी में sensex हो 55,000, जो दिसंबर तक मान लीजिए sensex बढ़ के हो जाए 60,000 पॉइंट्स, मतलब इधर से इधर ये 9% मूव किया बराबर। पर इसी टाइम फ्रेम में जो passive funds आप देखो, passive funds में क्या था, वो तो दिमाग नहीं लगाता था तो वो तो सेम टू सेम ही आपको प्रॉफिट देता था। परंतु ये जो active funds है कि जहाँ वो अपना ब्रेन अप्लाई करेगा, अलग अलग टाइम पे अपना investment स्ट्रेटेजी चेंज कर देगा, तो ऐसा हो सकता है कि sensex 55 से 60 चढ़ा, मतलब 9%, तो मैंने इनमें अगर 550 रुपये डाले होते तो active funds वाला शायद उसका 620 बना देता, मतलब ये कितना हुआ करीब 12% रिटर्न। तो यानी कि Share Market की स्पीड से थोड़ा ज़्यादा स्पीड में आपका प्रॉफिट करा रहा है। अब यहाँ डिफरेंस देखो कि ये अल्फा active funds जो था उसने 12% जनरेट किया और Share Market ने 9%, तो डिफरेंस कितना हुआ +3। तो यहाँ डिफरेंस +3 हुआ, जो ये दिखाता है कि जो active funds है it may outperform the market और the index, या हम ये भी कह सकते हैं it may give index beating return. Index जितनी स्पीड से चल रहा है वो उसकी स्पीड को बीट करके उससे भी ज़्यादा आगे बढ़ेगा। तो फिर तो आप क्या, आप तो ज़मीन जायदाद बेच के सारा पैसा इसी में डालते हैं, नहीं भाई, इससे पिछला वाला वीडियो आप आराम से देखो कि जो active funds है उसमें रिस्क ज़्यादा होता है, मतलब ये तो पॉजिटिव चला इसलिए, पर समझो अगर गिरता तो ये लोग ज़्यादा गिरते, ऐसा भी हो सकता था। खैर, तो ऐसी हर एक investment फंड, mutual fund वगैरह की Alpha Value का आप कंपैरिजन करो तो आपको पता चले कि कौन सा वाला ठीक कर रहा है, ठीक परफॉर्मेंस कर रहा है, और हम अपना पैसा उस mutual fund या active funds या passive funds में निवेश करें। मान लीजिए कोई फंड अगर अल्फा उसका <clears throat> less than 0 है तो मतलब नेगेटिव या कि Share Market से कम गति से आपको रिटर्न मिल रहा है। passive funds में हमने देखा कि कैसे वो तो अल्फा 0 जनरेट करे, मतलब जितना Share Market चढ़ेगा उतना ही सेम टू सेम उसमें प्रॉफिट मिले। हो सकता है कोई active funds हो, कोई mutual fund हो जिसका अल्फा 2 हो तो अच्छी बात है, लेकिन मान लीजिए एक तीसरा और mutual fund आके कहे कि हमारे पास आओ, हमारा अल्फा 3 है, that means ये लोग आपको ज़्यादा अच्छा प्रॉफिट बना के दे सकते हैं।
पर हालांकि रिस्क भी हो सकता है कि गिरे तो और धड़ाम से गिर भी सकता है। So alpha value helps comparing the investment funds कि ये चार investment फंड है, इसमें से मैंने मतलब इन्वेस्टर ने कौन से फंड में पैसा डालना चाहिए, मेरे लिए कौन सा ठीक रहेगा। तो हमने समझा कि alpha value क्या होती। कुछ लोगों को अभी भी दिमाग में क्लिक नहीं कर रहा हो तो मैं उनको सजेशन देता हूँ, आप इसे पिछला वाला वीडियो देख के आओ और उसमें समझो ये प्राइमरी सेकेंडरी sensex कैलकुलेशन कैसी होती है, एक्टिव और passive fund में क्या डिफरेंस है, पहले वो समझ के आओ, then it will make sense to you. तो हमने देखा अल्फा फंड। अभी नेक्स्ट मुद्दा है कि ये Alpha Value देखा हमने। अभी नेक्स्ट टर्म समझते हैं Beta Value, जिसके बारे में अभी 2023 की प्रीलिम में UPSC ने प्रश्न भी पूछा था। लेकिन उससे पहले मैं जल्दी से बता दूं कि इस रविवार 26 नवंबर सुबह 11 बजे तैयार हो जाइए Unacademy combat quiz. 60 minute में 50 क्वेश्चन सॉल्व करो। इनाम में आपको सब laptop, Amazon gift card, scholarship, Unacademy की ऑफलाइन लाइब्रेरी में 100 घंटे तक आप आके पढ़ सकते हैं, फ्री एक्सेस मिले। एक घर में कुछ खिटपिट चलती हो, पढ़ाई में ध्यान नहीं लगता हो, आप उधर आओ, वहाँ पर एकदम क्लीन एम्बियंस, वाईफाई, सब सुविधाएं। एंड अनलॉक कोड यूज़ करें mrunal.org, link is in the description. और अगर आप 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो उसके लिए क्रैश कोर्स या रफ्तार, और 2025 की तैयारी कर रहे हैं तो फाउंडेशन, ऐसी UPSC की, ias IPS की एग्जाम के लिए आप ज्वाइन भी कर सकते हैं हमें। Live classes by top educators, power points, notes, practice questions, mains answer writing with evaluation, doubt resolution, theory current, दोनों की पढ़ाई with Aflatoon handouts and power points. और CSET भी इसमें इंक्लूडेड है बाय मधुकर सर। और इसमें भी अप टू 50% ऑफ और 6 महीने तक आपको और एक्स्ट्रा फ्री एक्सटेंशन या सब्सक्रिप्शन मिल जाए। ऐसे सब चीज़ों के लिए आप कोड यूज़ करें mrunal.org। So that is Unacademy subscription. अब ऑप्शनल सब्जेक्ट के भी उसमें कोर्सेज लॉन्च हो रहे हैं अगर आप जुड़ना चाहते हैं। खैर हमारा मुद्दा था Alpha Value समझ ली, अब Beta Value का क्या मतलब है। हम रियल नंबर से समझते हैं। पिछले 6 महीनों में 2023 की बात है, मतलब ये जो भी नवंबर और उससे पहले तक जाओ इतना 6 महीनों में sensex बढ़ के 7% ऊपर चढ़ा। मतलब बॉम्बे stock exchange में जो भी 3000 5000 शेयर्स हो रहे थे उनका एवरेज प्राइस 7% अप हुआ है। उसी टाइम फ्रेम के अंदर पेटीएम कंपनी का शेयर जो पहले करीब 700 था वो बढ़ के जो भी 1000 के आसपास, ये करीब 22% गेन किया है। इन अदर वर्ड्स, अब समझो sensex बढ़ा 7%, पर उसी टाइम में पेटीएम का शेयर बढ़ गया 22%, मतलब ऑलमोस्ट 3 टाइम्स या शायद उससे भी ज़्यादा स्पीड में ये भाग रहा है। तो जब ऐसा होगा तो मैं कहूँगा कि ये पेटीएम शेयर का बीटा जो 3 आया वो ग्रेटर देन 1 है।
असल फार्मूला इससे ज़्यादा कॉम्प्लेक्स है, ये तो आसानी से समझ आए कि भाई पेटीएम का प्राइस मैं ऐसा बोल रहा हूँ कि sensex की स्पीड से 3 गुनी स्पीड पे दौड़ रहा है। ज़्यादा अच्छा टर्म होगा कि it is 3 times more volatile. खैर, तो Beta Value का कुछ ऐसा मतलब होता है। अब आप कहें तो फिर तो आप ज़मीन जायदाद बेच के सारा पैसा पेटीएम में लगा देते हैं, 22% रिटर्न। लेकिन भाई आप समझो beta is a two way street, आता भी है तो जाता भी है, चढ़ता भी है तो गिरता भी है, उसी स्पीड से। तेज़ी से चढ़ता है मतलब क्लाइम्स फास्टर, तेज़ी से गिरता है फॉल्स फास्टर। मतलब जब भी बीटा ग्रेटर देन 1 हो, इसका मतलब क्या कि वो जो कंपनी है उसका शेयर ओवरऑल मार्केट जिसको हम मॉनिटर कर रहे हैं sensex नाम के बेंचमार्क इंडिकेटर से, तो ये कंपनी sensex से तेज़ी से चढ़ती भी है और sensex से तेज़ी से गिरती भी है फास्ट स्पीड पे। तो both way it is true. For example इसी पेटीएम का हम पिछला कुछ रिकॉर्ड देखें तो बीच में ऐसा हुआ कि Share Market 0.83% नीचे गिरा उसी टाइम फ्रेम में, पिछले ये मेरे ख्याल से 3 महीने का बात है या 2 महीने या 3 हफ्तों की बात है, जो भी आप पाएंगे कि जो Share Market 0.83% नीचे गिरा, उसी टाइम फ्रेम में during this October to November Paytm का शेयर 5.85% नीचे गिरा। मतलब समझो ये 0.8 गिरा sensex तो ये 5.8 गिर गया, क्योंकि ये पेटीएम शेयर मैंने आपको बताया उसका बीटा ग्रेटर देन 1 है, तो sensex से ज़्यादा तेज़ी से ऊपर भी जाता है और sensex से ज़्यादा तेज़ी से नीचे भी गिर जाता है। आपको real numbers are little different, ये तो समझाने के लिए मैंने नंबर फार्मूला, हम असल फार्मूला नहीं समझ रहे। तो अब हम समझते हैं Beta Value जो हमें क्या दिखाता है, बेंचमार्क इंडेक्स की स्पीड, फॉर एग्जांपल sensex की स्पीड के मुकाबले किसी एसेट की ग्रोथ की स्पीड क्या है वो हम जान सकते हैं using beta value. For example in case of Paytm हमने समझा उसका बीटा ग्रेटर देन 1 है, इसका मतलब ये कंपनी Share Market की नॉर्मल स्पीड से ज़्यादा स्पीड से ऊपर भी चढ़ती है, नीचे भी गिरती है। मान लीजिए कोई कंपनी का बीटा लेस देन 1 हो तो उसका मतलब ये होगा कि sensex अगर इतना तेज भाग रहा है तो ये थोड़ा धीरे धीरे भाग रहा है, company is not climbing as fast as the Sensex. कुछ केस में बीटा इक्वल 0 हो कि मान लीजिए Share Market का भाव ये जो भी ऊपर नीचे जा रहा है और मोनालिसा की पेंटिंग जो ये रेड लाइन से मैंने ऐसा प्राइस लिखा है तो वो कुछ अलग ही अपने दिमाग से चल रहा है, because they are uncorrelated. Share market क्या ऊपर नीचे जा रहा है, मोनालिसा पेंटिंग का उसके साथ कोई लेन देन सीधा है नहीं, they are not correlated, तो बीटा इक्वल 0। कुछ बार ऐसा भी हो कि बीटा लेस देन 0 आ जाए, इसका मतलब कि फॉर एग्जांपल sensex ऊपर जा रहा है, ये ब्लू लाइन को आप फॉलो करो, तब गोल्ड का प्राइस या बॉन्ड का प्राइस नीचे जा रहा है। मतलब Share Market ऊपर जाए, गोल्ड का भाव नीचे जाए। रिवर्स is also true, जब Share Market नीचे जाएगा तो गोल्ड का प्राइस ऊपर जाता है, जैसा आजकल आप देख रहे हैं। ऐसा क्यों हो रहा है? क्योंकि जो इन्वेस्टर ने शेयर में पैसा लगाया हो और उनको लगे रशिया यूक्रेन क्राइसिस, पैलेस्टाइन वाली क्राइसिस, बाकी भी जो ओवरऑल Economy में तकलीफ है उसको देखते हुए उनको लगता हो कि Share Market अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा, तो वो अपने शेयर्स को लॉस पे बेच देंगे और जो पैसा उनको मिलेगा उससे वो गोल्ड में पैसा इन्वेस्ट करेंगे, क्योंकि उनको लगेगा gold is a safer asset. तो स्वाभाविक है गोल्ड की डिमांड बढ़ेगी, डिमांड बढ़ेगी तो प्राइस बढ़ेगा। इसलिए नॉर्मली Share Market जब गिरता है तो गोल्ड ऊपर जाता है। तो ऐसे केस में क्या इनवर्स या रिलेशन है कुछ, तो हम कहें कि beta is less than 0। अब कुछ लोग खिचड़ी बनाएंगे। देखो Beta Value से हमें पता चलता है कि कोई एक एसेट का ग्रोथ Share Market की दिशा में है और कितना स्पीड में है, ये हमें दिखाता है। जबकि हमने देखा Alpha Value जो इससे पहले देखी, Alpha Value से हमको क्या पता चलता है, mutual fund और दूसरी जो भी फंड है, अपने पास 3-4 फंड हो तो उसमें से कौन से में पैसा इन्वेस्ट करना ज़्यादा ठीक रहेगा, तो वो अलग मामला था। तो दो फोटो फ्रेम है, दोनों को कंबाइन या खिचड़ी मत करो, खिचड़ी मत करो। रियल UPSC के अंदर ज़्यादातर वो Share Market की one liner general knowledge type का कुछ पूछे तो उतनी बेसिक अंडरस्टैंडिंग होनी ज़रूरी है, जो हमने ले ली। तो हमने समझा अल्फा एंड बीटा वैल्यूज़। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं ऐसे ही करंट अफेयर्स का एक और टॉपिक आजकल चल रहा है कि अनसिक्योर्ड लोन्स पे आरबीआई ने कुछ ज़्यादा कैपिटल रिक्वायरमेंट करी है और ये सीआरएआर चेंज होने से लोन महंगे हो जाएंगे और आरबीआई ने ऐसा क्यों किया, इससे सबको क्या फ़र्क पड़ता है, वो भी हम समझेंगे, but in the next video. Channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब करें और तैयार हो जाइए इस रविवार अनअकैडमी कॉम्बैट के लिए कि जहाँ पर आपको ये सब library access, scholarship, laptop, gift card सब मिल सकता है। 50 क्वेश्चन है 60 मिनट में, और इसको याद रखना है सुबह 11 बजे ही देना है तभी आपको मिलेगा, और टाइम पे आप दोगे नहीं मिलेगा। That is combat. और अगर आप 2024 और 25 की तैयारी कर रहे हैं तो अनअकैडमी के नए UPSC कोर्सेज शुरू हो रहे हैं विथ अप टू 50% ऑफ और 6 मंथ का एक्स्ट्रा एक्सटेंशन भी है using the discount code mrunal.org। Optional subject में भी political science, anthropology, maths, history, agriculture वगैरह के कोर्सेज या तो शुरू हो गए हैं या होने वाले हैं, उसे भी आप ज्वाइन कर सकते हैं। All the links are in description. Discount code is mrunal.org। See you next time, let's crack it.